साइंस टेकनोलोजी और इन्वेंशन की दुनिया में आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कुछ ऐसी मसीने और क्रांतिकारी टूल्स जिन्होंने इंसानों द्वारा किये जाने वाले काम के तोड़ तरीकों को बदल कर रख दिया हैं तो चलिए आपको दिखाते हैं आज की इस वीडियो में कुछ खास मसीने गेटर गेटर बड़े बड़े हाईवेज पर कई परकार के गारबेज लोग जान भूज कर या फिर गलती से गिरा देते हैं इस तरह की चीजों से रोड पर एक्सिडेंट होने का खत्रा बना रहता है सेफ्टी के लिए इस तरह के मैटीरियल को तुरंत साप करने का हल निकाला है मोडोट नाम की कमपनी ने गेटर गेटर नाम की यह मसीन रोड पर तेजी के साथ चलते हुए कचरे को कलेक्ट करने का काम करती है इस मसीन में एक ट्रक के आगे खास तरह का कंटेनर लगाया गया है जो कचरे को उठाते हुए अपने अंदर कीज लेता है कॉंक्रीट मिक्सचर MZB600 JCB मसीन पर लगे इस विशेश प्रकार के बकेट द्वारा कॉंक्रीट का मिसरन भी खुदी तयार किया जाता है इस मसीन पर लगे बकेट में रेत, सिमेंट और कॉंक्रीट डालने पर इसमें लगा विल गूमता हुआ मिक्सचर तयार करता जाता है कम लोगों के द्वारा भी इस मसीन की मदद से तेज गती से काम किया जा सकता है वाटर पंप ट्रेक्टर की मदद से चलने वाला यह वाटर पंप किसानों के लिए बेहद फायदे मन साबित हो सकता है इस मसीन का प्रियोग नहरों वे नालों से पानी को निकाल कर मोडने के लिए किया जाता है इस मसीन के साथ लगे ट्रेक्टर का हाइड्रोलिक सिस्टम इस पंप की मोटर को पावर देता है और पंप पानी को खीच कर बाहर करता जाता है इस मसीन का इस्तमाल खेतों की सिचाई और नालों से पानी की निकासी करने के लिए किया जाता है M.U. 16 बैटरी कटर आकार में बेहत चोटा सा दिखने वाला यह टूल लोहे के सरीय को काटने के लिए डिजाइन किया गया है इटली की कमपनी एडिल ग्रेपर द्वारा बनाया गया यह टूल 16 mm तक के सरीय को पलक चपकते ही काट देता है केवल 6 kg वजनी यह टूल सरीय पर 14 टन का फोर्स डालता है और यह केवल 18 वोल्ट की बैटरी से चलता है वजन में हलका होने के कारण इसे किसी भी साइट पर ले जाकर काम करना आसान है गरों के आंगन यह पार्क में पोदे लगाने के लिए सक्त मिट्टी को खोदना थोड़ा जटिल काम होता है पोदे और पेड लगाने के लिए मिट्टी को खोदने के लिए इस टूल को बनाया गया है इलेक्ट्रिसिटी पावर से चलने वाले इस टूल के सिरे पर एक खुर्पा लगा है जो वाइब्रेशन के साथ जमीन के अंदर जाकर मिट्टी की खुदाई करता है इसके अलावा घरों की दिवारों पर से पुरानी टाइल्स को उखाडने के लिए भी इस टूल का इस्तमाल किया जा सकता है आज के वीडियो में बस इतना ही वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, सेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार